दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे स्टेडी चैनल राजिन सर्मा टिप्स में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं पांच मेंट की डिक्टेशन जिसमें कुल 400 सब्दें और जिसकी स्पीड है 80 सब्द प्यत्र मेंट तो कुछी छड़ों मैं आपके लिए एक इसन लिखने के लिए तियार हो जाएए रेडी अध्यक्ष महोदे सरकार यदी चाहती है कि अनके मामले में देश आत्म निर्भर वने तो मेरा सुझाव है कि जिन जगहों पर काफी संख्या में ट्रेक्टर से काम लिया जा रहा है आपको कोई कारखाना खोलना चाहिए और सस्ती कीमत पर उसकी मरम्मत की व्यवस्था करनी चाहिए पेरग्राफ आप बाहर से ट्रेक्टर मंगवा रहे हैं मैं चाहता हूँ कि यह सारा रुपया ब्यर्थ ब्यय किया जा रहा है मेरा सुझाव है कि इस देश में ही ट्रेक्टर बनाया जाए बाहर से खेती के सामान जो आ रहे हैं कार खाने से होकर ही आ रहे हैं इनको जहां भेजना हो वहां सीधा भेजा जा सकता है किन्त हो यह रहा है कि पंजाव सरकार द्वारा इनको सारे देश में बित्रित किया जाता है चूंकि इनको पहले पंजाब भेजा जाता है और फिर सारे देश में भेजा जाता है इसलिए खर्चा जादा लगता है खर्चा कम करने के लिए लागत कीमत कम करने के लिए यह आवश्यक है कि इनको सीधे भेजा जाए मैं समझता हूँ कि इसमें कोई ओचित्य की बात नहीं है इस पर भी आपको विचार करना चाहिए पेरग्राफ आपको किसानों की साहता करनी चाहिए उनकी हिम्मत आप न तोड़ें हमें चाहिए कि उनको हम सस्ते दामों पर खाद दें, बिजली दें, बीज दें और पानी भी दें लेकिन ऐसा न करके हम देख रहे हैं कि हर चीज के दाम बढ़ाए जा रहे हैं नलकूप पर आप कर लगा रहे हैं उनको बिजली नहीं मिल रही हैं इस और आपका ध्यान जाना चाहिए बास्तम में आप क्रशी की उन्नती चाहते हैं तो सिचाई और बिजली का काफी इंतजार होना चाहिए जब तक सिचाई और बिजली का इंतजाम नहीं होगा तब तक खेती की उन्नती नहीं हो सकती अब तक सिचाई और बिजली तो एक मंत्री के हाथ में है लेकिन क्रशी दूसरे मंत्री के हाथ में है ऐसा नहीं होना चाहिए सिचाई बिजली और क्रशी अगर किसी एक मंत्री के हाथ में हो तो खेती की उन्नती का काम सरलता से हो सकता है मेरा निवेदन है कि इस और भी आपका ध्यान जाना चाहिए समाजबादी समाज की रचना की बात बहुत कही जा रही है गरीवी को दूर करके हम सब को बराबर लाना चाहते हैं लेकिन देश में गरीवी आज भी बढ़ती जा रही है मैं यह नहीं कहना चाहता कि हमारे देश में सरकार ने कुछ नहीं किया है लेकिन सरकार को जिस इस्तर तक करना चाहिए था उस इस्तर पर पहुँचना अभी सेज है यदि इस पर हमने विजय प्राप्त कर ली तो संसार में अपना सर गर्व से उठा कर चलेंगे फुल स्टॉप